So guys, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप YouTube को प्ले स्टोर से अपडेट करने का ट्राई करते हैं या फिर आपका YouTube नहीं चल रहा है, आपको यहाँ पर दिखाता है प्ले स्टोर में YouTube पर this app is not compatible with your device any more, contact the developer for more info. अगर आपको कुछ इस तरह से दिखा गया है आपके मोबाइल में तो आपको क्या करना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले जान लीजिए प्रॉब्लम आती क्यों है। ये प्रॉब्लम आती है जब आपका मोबाइल पुराना होता है, आपके मोबाइल का वर्जन पुराना हो जाता है। जैसे पहले वर्जन्स आते थे किटकैट 4.4, 4.1, 4.2, तो कुछ इस तरह से जो पुराने वर्जन्स हैं उसके अंदर ये प्रॉब्लम देखने को मिलती थी। अगर आपके पास न्यू मोबाइल भी है उसके अंदर भी ये प्रॉब्लम आ गई है तो क्या करना है, क्या आप कर सकते हैं, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। सबसे पहले तो आपको जैसे ही आपका YouTube है उसको यहाँ पर कैसे चलाना है वो जान लीजिए। यहाँ पर आपको किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, किसी भी ब्राउज़र को। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर आपको क्या लिखना है, यहाँ पर लिखिए YouTube lite download A P K P U R E, ये लिखना है और सर्च कर लेना है। ठीक है, ये लिखने के बाद सबसे पहला लिंक आएगा आपके सामने, इस पर क्लिक करिएगा। ठीक है, यहाँ पर फिर से क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब इस तरह से ओपन होने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा fast download with A P K pure, download A P K. तो यहाँ पर आप इनमें से किसी भी लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। देख सकते हैं ये आपको डाउनलोड करना है, कुछ इस तरह से होगा। तो यहाँ पर नीचे आते हैं और डाउनलोड ए पी के डायरेक्ट पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया, डाउनलोड अगेन आ गया है, तो डाउनलोड पर क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा गाइस। ठीक है, देख सकते हैं डाउनलोड हो गया है। यहाँ से ओपन करते हैं और यहाँ से ओपन करने के बाद इसको इंस्टॉल कर सकते हैं और इसको आप यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। सिर्फ आपको यही काम करना है गाइस। ठीक है, और जब तक यहाँ पर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आप YouTube लाइट यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ यही काम आपको करना होगा गाइस। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आए मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.